हमस्कार दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल में दोस्तों उम्मिद करता हूँ कि आप लोगों को आप तक एक ख़बर मिल चुकी होगी कि टिक्टोक सहीद सबसे पहले बात करते हैं कि कितनी एप और क्यूं इसे हटाया गया है और इसका इंपक्ट पड़ेगा हमारे और चाइना पे तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं कि कितनी एप और क्यूं इसे हटाया गया है और या कहाएं कि बैन किया गया है तो टोटल नमबर आप जो निकल के आ रहे हैं 59 है जिसमें से कुछ पॉपुलर एप्स हैं जो कि इस तरह से हैं टिक टॉक, शेरिट, कवाई, यूसी ब्राउजर, क्लैश of Kings और बहुत बहुत सारी अप्स हैं जिन्हें आप जानते और भूस ऐसी से पहे Slowly जानते हैं तो बहुत से लोग जो आप जानते हैं तो आप जानते है कि कि इतना ज्यादा टाइम स्पेंड कर रहा था जिससे लोगों को नुक्सान तो ही रहा था पर्सनली उपर से हमारे देश्ट को भी नुक्सान हो रहा था क्योंकि कोई भी आधितल के बहुत एच्चेव करने वाला तो नहीं था 100% और उपर से जो अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं पढ़ाय लिखाई छोड़के कॉलेज जाना बंद करके कैमरा लेके ड्राइपोर लेके निकल जाते हैं कहीं गार्डन में टैरिस पे कहीं भी जाके वीडियो बना रहे हैं अनाप सनाप कर रहे हैं लेकिन दुख लगता है उन लोगों के लिए जो बहुत अच्छा कंटेंट बनाते थे जो काफी अच्छी नॉलेज देते थे और काफी लोगों को मदद करते थे हल्प करते थे हर कोई एक जैसा कंटेंट नहीं बनाता है इस बात से हम फुली एग्री करते हैं लेकिन ज्यादातार मेजॉरिटी की आएंगे और लोग उनको उतना ही पसंद करेंगे क्योंकि वो यूनिक content लाते थे और अपने को अपने जो भी content है उसमें कुछ सीखने का देते थे या कुछ entertainment अच्छे तरीके का बताते थे जिससे लोग entertainment होते थे वो कहीं भी जाएंगे तो उन्हें success ही मिलेगी लेकिन यह न time बचेगा और अच्छे कामों में उसे यूटिलाइस कर सकेंगे दूसरी बात है इसे बैंड क्यों किया गया इस time पर आपको पता हैं दोस्तों मैंने अपने पुराने वीडियो में बताता आया हूं कि बहुत सारी Chinese चीजों पर बैंड किया जा रहे हैं लोग डिमांड कर र हैं अगर इसमें गौर्णमेंट हुदी इंवाल होती है तो यह काफी अच्छे लेवल पर इंपक्ट करता है तो इस वज़े से गौर्णमेंट ने इसे बैंड किया है और साथ ही बताया है कि एक इस तरह से खतरनाक थी कुछ सारी एप है जो अपना डेटा स्टोर करती थी और वो कभी भी चाइनीज गौर्णमेंट को दे सकती थी वहाँ पर इस तरह की पॉल्सी है गौर्णमेंट के साथ इन चाइनीज अप्स की वह हमारा डाटा लेकर कभी भी दे सकती है तो यह प्रेवेसी का इक इश्यू है हमारा कोई भी डाटा कैसे भी ले सकता है हाल के द और इस टाइम पे जब हमारा और चाइने का ज़्यादा टेंशन है तो इन सब को बैंट करना चाहिर सी बात है उन्हें एक संदेश देना भी है लेकिन इससे क्या चाइनिज एकोनमी बिल्कुल डाउन हो जाएगी वो हमारे हम सामने आके गिड़ गिराएंगे हमसे बोलेंगे कि नहीं इन्हें मत करो तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है जी हां ये भी एक सच बात है चाइनिज को इतना ज्यादा फरक नहीं पड़ेगा इन सब एप्स बंद होने का क्योंकि उनके पास बहुत बड़ा मार्केट है पहले से बहुत सारे लोग इसे यूज कर रहे और हम सिफ ये एप्स के मामले में ही ऐसा नहीं है कि चाइनिज चीज़ों करते हैं और भी बहुत सारी चीज़ें यूज करते हैं ये उसका बहुत कम परसंटेज है तो उन्हें बहुत ज्यादा फरक पड़ने वाला नहीं है अगली बात करते हैं कि क्या टिक टोक या इस तरह क कि हम सारी टर्मने कंडिशन फॉलो कर रहें और उसके बाद वो आ गया तो हो सकता है फिर से टिक टोक गवर्मेंट के पास जाए और बताए कि हम अपना सारा टेटा इंडिया में रखेंगे प्रिवेंट करेंगे अच्छे से और किसी को नहीं देंगे चैनिज गवर्मेंट कि नहीं हटा दिया गया है जबकि देश में ऐसी हालत हो रखे और लोग बिल्कुल भी पसंद नहीं कर रहे हैं चैनिज चीजों को मैं पर्सनली बहुत खुशूँ कि इस तरह की आप खास का जो टिक टॉक और वीडियो शॉट वीडियो एप से जहां पर अनाप सनाप सब्सक्राइब मिलते अगले वीडियो में तब तक लिए दोस्तों जय हिन जय भारत